नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Kargawal Misty के ऑनलाइन पोर्टल पे। आज जो अपन बात करेंगे परीक्षा का लॉकडाउन 3 मई के बाद होंगी आपकी बोर्ड की परीक्षाएं। यानी मैं बात कर रहा हूं RBSE के 10वीं और 12वीं बोर्ड एग्जाम्स की यहाँ पे बात कर रहा हूं इस वीडियोस के माध्यम से। ये परीक्षाएं स्थगित यहाँ पे कर दी गई थी, कुछ पेपर यहाँ पे बचे हुए थे, तो उनके एग्जामिनेशन कब करवाए जाएंगे समस्त जानकारी अपन इस वीडियोज़ में प्राप्त करने की कोशिश करेंगे, तो आप लोग बने रहिए। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए तथा बेल आइकन्स को दबाना ना भूलें, ताकि आपको पल पल की अपडेट्स आपके सबसे पहले मिल सके। तो चले अपन नेक्स्ट स्लाइड से बात करते हैं किस प्रकार की इंफॉर्मेशन बोर्ड से संबंधित यहाँ पे आज पब्लिश हुई है, तो जानते हैं उस न्यूज़ को। ये बड़ी खबर आपको दिख रही होगी एग्जाम्स अपडेट से रिलेटेड यहाँ पे न्यूज़पेपर में पब्लिश हुई है। मैं बात कर रहा हूँ RBSE 10th और 12th के बोर्ड एग्जामिनेशन यहाँ पे स्थगित जो हो गए थे उनके संबंधित मैं इस वीडियोस में बात कर रहा हूँ आपके सामने। अगर बात करें RBSE के ऑफिस खुलते ही अधिकारियों को परीक्षा से संबंधित हुई मीटिंग, यानी जैसे ही RBSE के ऑफिस खुले तो वहाँ पे सबसे पहले उन्होंने बोर्ड एग्जाम्स के बारे में यहाँ पे मीटिंग की। उसके बाद लॉकडाउन खुलने पर बोर्ड की परीक्षाएं और मई में और जेई मेंस और नीट का एग्जाम जो होगा वो जून में होगा। देखिए जैसे ही आपका लॉकडाउन खुलेगा 3 मई को तो सबसे पहले जो एग्जामिनेशन होगा वो 10वीं और 12वीं के बचे हुए बोर्ड के पेपर होंगे। उसके बाद में आपका नीट जेई का एग्जाम यहाँ पे जून में करवाया जाएगा, जब तक इसका रिजल्ट भी यहाँ पे डिक्लेयर हो जाएगा RBSE 10th और 12th का। थोड़ी डिस्कस और जानते हैं इस वीडियोस के माध्यम से। देखिए 3 मई को देशव्यापी लॉकडाउन खुलने पर ही मई में राजस्थान बोर्ड की परीक्षा यहाँ पे होने की संभावना है। इसी प्रकार मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम नीट और इंजीनियरिंग का सबसे बड़ा एग्जाम जेई मेंस अब जून में प्रस्तावित इसका एग्जाम कर दिया गया है। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का ऑफिस खुलने के बाद बोर्ड के अध्यक्ष जो है धर्मपाल जारोली की अध्यक्षता में मीटिंग भी हुई। यहाँ पे बोर्ड अध्यक्ष जारोली ने कहा कि सोशल डिस्टेंसिंग को देखते हुए अब केंद्रों की संख्या बढ़ाने की आवश्यकता होगी। बोर्ड सचिव मेघना चौधरी के अनुसार कॉपियों जांचने के लिए भी यहाँ पे भेजी जा चुकी है और मेघना चौधरी जो हैं बोर्ड के जो सचिव हैं उन्होंने उन्होंने भी कहा कि जो बाकी जो एग्जाम्स हो गए थे बोर्ड के उनकी कॉपियाँ भी यहाँ पे जांचने को भेज दी गई हैं। उसके बाद में उनका मानना है कि जो केंद्र बनाए जाएंगे उनको सुरक्षित सुरक्षा की दृष्टि से इनको प्राथमिकता दी जाएगी। उसके बाद में एग्जामिनेशन के सेंटर भी यहाँ पे बढ़ाए जाएंगे ताकि सोशल डिस्टेंस को नज़र यहाँ मद्देनज़र रखा रखा जाए। अब तक तय होंगे परीक्षाओं के आयोजन एक बार ही। उसके बाद में यह भी तय है कि परीक्षाओं का आयोजन एक बार ही किया जाएगा। आने वाली परीक्षाओं के बीच अधिक गैप नहीं दिया जाएगा। जैसे एग्जामिनेशन होंगे जो पेपर आपके बचे हुए हैं उनके बीच में किसी प्रकार का ज़्यादा दिन का गैप्स ना देके तुरंत उनको एग्जामिनेशन को करवा लिया जाएगा। तुरंत करवाने के बाद में कॉपियों को मूल्यांकन करके तुरंत आपका एग्जाम का रिजल्ट जो है यहाँ पे घोषित कर दिया जाएगा RBSE बोर्ड के द्वारा।
उसके बाद में अब उन देखते हैं कि बारहवीं की बात करें तो यहाँ पे लगभग माना जा रहा है कि 20 लाख से अधिक जो बच्चे हैं उनकी एग्जामिनेशन यहाँ पे बाकी रह गई थी, तो उनके एग्जाम यहाँ पे दिला जाएंगे। उसके बाद में अपने पास है बोर्ड यानी उच्च शिक्षा की अगर बात करें, कॉलेजेस या फिर नीट या फिर आपका जेई एडवांस, उसके लिए जो अपने एमएचआरडी मिनिस्टर हैं, अपने ministry of human resources minister है रमेश पोखरियाल, वो भी यहाँ पे कह रहे हैं कि इनके एग्जामिनेशन जब भी करवाए जाएंगे जब इनके बोर्ड एग्जाम्स हो जाएंगे और उसका रिजल्ट यहाँ पे परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। उसके बाद में नीट जैसे बड़े एग्जाम जो हैं जेई एडवांस, उनके एग्जाम यहाँ पे करवाए जाएंगे। तो ये अपने पास में थी इंफॉर्मेशन। उसके बाद में थोड़ा और देख लेते हैं, एक इन्फॉर्मेशन हो रहा है पहली बार सेशन देरी से, यानी अब की बार जो सेशन स्टार्ट होगा वो काफ़ी देरी से होने की संभावना यहाँ पे है, क्योंकि आपको पता है जून तक तो इसका एग्जामिनेशन रिजल्ट, एग्जामिनेशन का जो रिजल्ट आएगा, फिर नीट का एग्जामिनेशन होएगा, फिर उसके भी रिजल्ट आएंगे। तो लगभग इसका सेशन अगर स्टार्ट की बात करें तो ये अगस्त में दस या पंद्रह दिन काफ़ी के डिले में यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट न्यूज़पेपर की तरफ चलते हैं तो यहाँ पे भी सेम इन्फॉर्मेशन रिलीज हुई है। हालांकि मैंने डिफरेंट टाइप के सोशल मीडियाज़ के जो न्यूज़पेपर है वहाँ से सभी प्रकार की इन्फॉर्मेशन इससे संबंधित कलेक्ट करने की कोशिश की और एक वीडियोस में आपको बताने की भी यहाँ पे कोशिश की है। देखिए ये अलग प्रकार का न्यूज़पेपर है, यहाँ पे भी सेम इन्फॉर्मेशन यहाँ पे छपी है जो मैंने अभी आपके पास में आपके सामने डिस्कस किया कि ये एग्जामिनेशन जो है वो 3 मई के बाद में करवाया जाएगा। जैसे यहाँ पे ऑफिस खुले हैं तो यहाँ पे सबसे पहले चर्चा जो हुई है बोर्ड एग्जाम से संबंधित हुई है। कॉपियों का भी वितरण यहाँ पे दे दिया गया है, उनका मूल्यांकन जारी है, किसी प्रकार की यहाँ पे बाधा नहीं है। उसके बाद में एग्जामिनेशन को लेकर काफ़ी यहाँ पे शीघ्रता से काम किया जाएगा 3 मई के बाद में। प्राप्तांक भी यहाँ पे मांग लिए गए हैं, मूल्यांकन भी यहाँ पे कॉपियों का हो चल रहा है, दफ्तर आने आने की जरूरत नहीं है, नहीं यहाँ पे दफ्तर में भी आप। नेक्स्ट अपन बात करते हैं डिफरेंट प्रकार के न्यूज़पेपर की बात करते हैं तो यहाँ पे भी आप लोग देख सकते हैं कि ये डिफरेंट प्रकार के न्यूज़पेपर की पेपर कटिंग मैंने ली है, यहाँ पे भी सेम इन्फॉर्मेशन रिलीज हुई है। मैं बात कर रहा हूँ 21 अप्रैल 2020 की, आपके सामने सेम यहाँ पे इन्फॉर्मेशन हुई है। ये भी इसमें यही दिया गया है कि राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा जो डॉक्टर डीपी जारोली हैं बोर्ड के वरिष्ठ अधिकारियों के साथ में यहाँ पे बैठक की और उनसे बात की कि बोर्ड के एग्जामिनेशन से लेके किस प्रकार की यहाँ पे कार्य कार्य प्रणाली अपनाई जाए। उसके बाद प्राप्तांक ऑनलाइन यहाँ पे मंगवाने की प्रोसेसर भी इन्होंने डाल दिया है, मूल्यांकन कॉपियों का भी यहाँ पे स्टार्ट कर दिया गया है। नेक्स्ट पे नेक्स्ट बात करें तो ये डिस्कस मैंने हालांकि इससे पिछले वाले वीडियोस में कर ली थी, तो आप लोग यहाँ पे इसको देख लीजिएगा कि जो प्रमोटी छात्र हैं यानी जो बच्चे कक्षा एक से लेकर आठवीं तथा नौवीं ग्यारहवीं के बच्चे हैं उनको प्रमोट कर दिया गया है। इसके ऑफिशियल नोटिस के साथ में मैंने इससे पिछले वाले वीडियोस में डिस्कस किया था, आप लोग वहाँ पे देख सकते हैं। जो भी नॉन बोर्ड एग्जाम्स के स्टूडेंट थे उनको यहाँ पे प्रमोट कर दिया गया, किसी प्रकार के उनके फेल नहीं किया गया, सभी को पास किया गया और नेक्स्ट क्लास में उनको प्रमोट भी कर दिया गया। तो ये अपने पास में थी आज की डिस्कस में। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारी डिस्कस अच्छी लगती होगी, तो आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन्स को दबाना ना भूलें तथा ज़्यादा से ज़्यादा इसको अपने ग्रुप्स में शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।